हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं नामुद्दीन खान, यूट्यूब चैनल Hum sath hai के साथ। और आज जो मैं जानकारी देने जा रहा हूँ खजूर के पेड़ों का, वो कुछ खास जानकारी जो आपके लिए सिर्फ है। और किसी भी कंट्री से हमारे वीडियो को आप देख रहे हो तो इससे आपको कुछ अच्छी जानकारी मिलेगी। और उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी। तो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए मैं जानकारी आपको देता हूँ कि आज जो ख़ास चीज़ है उस ख़ास चीज़ की कौन सी चीज़ के लिए जो मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ। तो चलिए दिखाते हैं आज। देखें, जो ख़ास चीज़ की बात मैं कर रहा था, ख़ास जानकारी की बात कर रहा था, वो ख़ास चीज़ ये है कि ये खजूर का जो पेड़ होता है, देखें इसमें कितने बच्चे हैं। आप पहले मैं गिन के दिखाता हूँ आपको लाइव, जो कैमरे पे मैं गिनता हूँ कि कितने बच्चे इसके अंदर है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। इसमें कम से कम 10 से 12 बच्चे हैं। अब ये आप अंदाज़ा लगाएँ कि अगर इस पौधे के अंदर, इस थावले के अंदर अगर आप खाद या फिर पानी डालते होंगे तो उसका जो ताकत होती है वो सारे बच्चों पे, सारे पेड़ों पे बढ़ती होगी वो ताकत। तो क्या होता है कि जो अच्छा पेड़ है, जो बड़ा दिख रहे होंगे, ये सीधा एक बड़ा पेड़ ये सही है और साइड में बच्चे हैं, तो इस पे खजूर जो आती होगी वो साइज में छोटी होगी, थोड़ा सूखा हुआ होगा और अच्छी नहीं होगी, मोटी नहीं होगी, क्योंकि जो सारी ताकत है वो सब पे बढ़ जाएगा, सारे पेड़ बच्चों पे। तो ये प्रॉब्लम होता है। और आप कभी भी थावले में लगाएं तो सिंगल पेड़ लगाएं, नहीं तो वो जो है, जो ताकत है इसके अंदर, जो आप खाद डालते होंगे या पानी लगाते हैं, वो सारे बढ़ जाते हैं बच्चों पे ताकत उसकी। तो इसमें फल जो है छोटा आता है, छोटा आएगा, पतला आएगा, सूखा हुआ आएगा। तो ये प्रॉब्लम है जो बच्चों ज़्यादा होने के कारण है, जो मैंने आपको बता दिया। और कुछ लोग बच्चे इसलिए छोड़ देते हैं कि कहीं दूसरी जगह लगाना हो तो उनको ख़रीदना ना पड़े, बच्चे कहीं से लगाना ना पड़े और आसानी से यहाँ से मिल जाए। तो बच्चे एक दो पेड़ में सही है, लेकिन कम से कम 10-12 बच्चे हैं, इनका इनसे कोई फ़ायदा भी नहीं है। और जो काम करने जाते हैं मजरे वाले या फिर जो भी होगा, जिसका बगीचा होगा किसी भी कंट्री में, वो जब पेड़ पे चढ़ने जाते हैं तो उनको बहुत दिक्कत होती है। दिक्कत क्या होती है वो भी मैं आपको अभी दिखा दे रहा हूँ। देखें, ये कांटा देख रहे हैं, ये सुई के नोक से भी पतला इसका कांटा है और यकीन आप नहीं करेंगे, कई बार मुझे भी धस गया ये कांटा और बहुत ही प्रॉब्लम होती है इस कांटे से। और इसके अंदर अगर आप कोई काम करने जा रहे हो, जनवरी या फरवरी में इसके कांटे भी साफ़ होते हैं। ये जो कांटे निकले हैं, ये ये सारे साफ़ सफ़ाई होते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो फल आएगा, वो फल जो भी तोड़ने जाता है तो उसको वो कांटा धसता है। तो एक बार इस पे चढ़ना पड़ेगा कांटा सफ़ाई के लिए, दूसरी बार चढ़ना पड़ता है वो फूल है उसको सही करने के लिए। तो वो अगर कांटे रहेंगे तो बीच में दिक्कत होगी उनको। तो जिस किसी के बगीचे में एक से पाँच, छः, सात, आठ, दस बच्चे हों तो वो बच्चे न लगाएँ, नहीं तो उससे फल जो है कमज़ोर हो जाता है। क्योंकि जो उसकी ताकत होती है पानी या खाद इसके अंदर तो वो खाद की जो ताकत होती है सब पे बढ़ जाती है। तो इस बगीचे में जिसमें आए हैं तो ये पेड़ मिला था जिसमें कम से कम आठ दस बच्चे देखें, ये चारों तरफ़ से बच्चे हैं, कुछ इधर से बच्चे हैं। वही पेड़ देखिए मैं घुमा के कैमरे को ले जा रहा हूँ, देखिए इधर से भी बच्चे हैं। और इस बच्चे में रहने से क्या है कि इनको फ़ायदा भी नहीं है कि उस सारे बच्चे पे खजूर भी नहीं आती है, सिर्फ़ एक पेड़ में आता है जो बड़ा वाला दिख रहा होगा आपको, दूर से मैं दिखा, वो ऊपर तक गया है उसका, उसमें बस फल आता है। तो यहाँ कई सारे पेड़ है जिस बागीचे में हम आए हैं काम करने के लिए। ये देखें, ये बीच वाला आपको दिख रहा होगा इधर, ये सही है, इसमें फल आता है, बाकी सारे छोटे छोटे किनारे हैं। तो क्या होता है, काम करने वाला जो भी होता है ना, उसे बहुत दिक्कत होती है कांटे साफ करने में, फूल तोड़ने में। तो वो दिक्कत तो अलग चीज़ है, लेकिन उसका जो फल आता है उसमें भी प्रॉब्लम होने लगती है। तो आप जो मेरी वीडियो को कहीं भी देख रहे हो तो बच्चे कोशिश करके उसमें ज़्यादा बच्चे ना हो, एक दो बच्चे रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर ज़्यादा बच्चे हैं, चार हैं, पाँच हैं, सात है, तो उसमें प्रॉब्लम होगी, फल उसका छोटा आएगा। तो ये खास जानकारी थी जो मैंने आपको दे दी। उम्मीद करता हूँ मेरी जानकारी से आपको सारी बातें समझ में आई होगी, और समझ में आई तो हमारी बातों से अपने पेड़ों का ख्याल रखें, किसी भी कंट्री में हो। देखिए इस पेड़ में कम से कम चार से पाँच बच्चे हैं, और मेरे मेरे हिसाब से लगता है इस बागीचे में करीब करीब हर पेड़ में कम से कम चार पाँच छः बच्चे हैं। देखें देखें इसमें कितने, मैं गिन कर भी दिखा दे रहा हूँ। इसमें दो तीन चार पाँच छः सात आठ आठ।
यानी नौ बच्चे इसके अंदर है। अब ये अंदाज़ा आप लगाएँ, जो भी इसके अंदर काम करने वाला जाएगा, चाहे कोई भी हो, चाहे मजरे का देख रेख करने वाला हो, बागीचे का देख रेख करने वाला हो, उसको प्रॉब्लम होती है। दूसरी बात यह है कि ये फल को कमज़ोर कर देगा, आपके जो ऊपर फल जो निकलता है उसको भी कमज़ोर करता है, क्योंकि जो आप खाद डालते हो वो सारे बच्चों पे उसकी ताकत बढ़ जाती है। तो जो बड़ा पेड़ होगा, जो अच्छा होगा, उसको कम मिलेगा, तो उसका फल जो है छोटा आ जाता है। तो ये प्रॉब्लम थी, ये ये जानकारी थी, मैंने आपको दे दिया। देखिए, ये देखिए देखिए इसमें बच्चे कम है तो ये काफ़ी मोटा पेड़ है। आपको मैं नज़दीक से दिखा दे रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए कि ये जो मैं समझाना चाह रहा हूँ आपको। देखिए इसमें क्या कितने बच्चे हैं, ये एक बच्चे ही है और ये काफ़ी मोटा पेड़ है। देखिए काफ़ी ताकतवर ये पेड़ है। तो जिस पेड़ में बच्चे कम होते हैं वो ताकतवर भी होता है, उसका फल भी मोटा होता है। तो यही सब जानकारी थी जो मैंने आपको दे दी। आज ये खास जानकारी थी फल के बारे में जो मैंने दे दिया। और क्या है कि मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं ये बताता है कि मैं जहाँ भी वीडियो बनाता हूँ यहाँ थोड़ा सा ऑक्सीजन की प्रॉब्लम है, पेड़ तो ज़्यादा, लेकिन ऑक्सीजन की थोड़ा यहाँ प्रॉब्लम है। इसलिए जब भी मैं वीडियो बनाता हूँ तो सांस जो है फूलने लगती है, बातें करने में, आवाज़ निकालने में। देखें इस बागीचे में हर एक पेड़ में कम से कम दो एक बच्चे हैं, तो इससे क्या है, नुकसान उस बागीचे वाले का ही है, क्योंकि उसमें जो है फल अच्छा नहीं आएगा, मोटा नहीं आएगा फल, और सूखा हुआ आएगा, काफ़ी छोटा आएगा। तो बच्चे नहीं रखने चाहिए। बच्चे एक दो रहेगा तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब चार से पाँच सात दस होंगे तो वो प्रॉब्लम होती है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो से आपको समझ में आई होगी सारी बातें जो मैं पेड़ के बारे में और खजूर के बारे में बताने की कोशिश कर रहा था, वो आपको समझ में आई होगी। अगर समझ में आई, वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करें, तब तक के लिए बाय बाय।